हवोका किचन में आज हम दो किल्लो मिक्स वेजिटेबल से उत्राण स्पेस्सेल में गुजराती उंधियू बनाएंगे ये गुजरात की ट्रेडिशनल डिश है अगर आपको मेरी ये गुजराती उंधियू की रेशिपी अच्छी लगे तो इस उत्राण पर आप इसे एक बर जरूर ट्राइ करें और मेरी चनल को सब्सक्राइब जरूर करें साथ में बेल आइकन भी जरूर दबाए ताकि मेरी आने वाली हर एक नई रेशिपी सबसे पहले आप तक पहुँचेगी एक पतिले में 250 ग्राम ओईल लेंगे दो से तिन टुकडे तचके दो मिडियम सैच की प्याज प्याज को सोफ्ट करना है दो से तिन मिडियर तक इसे फ्राइ करेंगे प्याज फ्राइ हो जाने के बाद दो किलो मिक्स वेजिटेबल एट करेंगे मिक्स वेजिटेबल में मैंने आलू, बेगन, मतर, तुवेर, लौकी, गवार, टिंडे, सुर्ती पापड़ी, वाल पापड़ी, हरे चने और फुल गोबी का इस्तिमाल किया है अब हम इसमें स्वादनुसार नमक एट करेंगे और एक बड़ा चम्मच हल्दी एट करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे हल्दी एट करने के बाद हाई फ्लेम पर इसे दो से पांच मिनिट के लिए भूनना है भून लेने के बाद ढगकर इसे लो फ्लेम पर पकाएंगे पांच से साथ मिट बात देखते हैं फेची टेबल अच्छी से कोख हो गये है अब हम इसमे दो मेडियम सेच के बारिक कट्टे टमाटा रेट करेंगे पचास ग्राम लाल मिर्च पावडर रेट करेंगे पचास ग्राम धन्या पावडर रेट करेंगे दो बड़ी चम्मच गरम मसाला पावडर चार से पाच बड़ी चम्मच जितना अधरकलसन का पेश्ट रेट करेंगे सारे मसाले को सबजियों के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे इसमें पाने बिलकुल भी एड़ नहीं करना है और सबजियों को हम लो फ्लेम पर पकाएंगे ये अच्छे से मिक्स हो गया है अब हम इसे लो फ्लेम पर ढपकर पकाएंगे वेचिटेबल कुक हो रहे हैं तब तक हम मेथी बड़ा बनाएंगे एक बाउल में दो कप चने का आटा स्वादनुसार नमक एक छोटा चम्मच अजवाइन अधा छोटा चम्मच हिंग पाउडर एक छोटा चम्मच हरी मिर्च का पेस्ट एक छोटा चम्मच सक्कर एक छोटा चम्मच बेकिंग सोडा एट करेंगे एक छोटा चम्मच निमुका रस एक छोटा चम्मच ओईल आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर एक छोटा चम्मच हल्दी एट करेंगे एक कप बारिक कटी हुई मेथी एट करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे मिक्स करके इसका सौफ्ट आटा गुंद लेंगे और इसके छोटे-छोटे मेथी वड़े बना लेंगे मेथी वड़ा रेडी है अब हम इसे डिप फ्राइ करेंगे मेथी वड़े गोल्डन ब्राउन हो गए हैं अब हम इसे उंध्यू में एड़ करेंगे मेथी वड़े एड़ करने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करेंगे मिक्स करने के बाद दो बड़े चम्मत सक्कर एड़ करेंगे और तीन से चार बड़े चम्मच पानी एड़ करेंगे मिक्स करके तीन से पांच मिनिट के लिए लो फ्लेम पर कुक करेंगे उन्दियू कोख हो रहा है तब तक तड़का रेड़ी करते हैं एक पेन में दो बड़े चम्मच ओइल और एक बड़ा चम्मच राई एड़ करेंगे एक छोटा चम्मच जीरा एक छोटा चम्मच अजवाइन एक छोटा चम्मच हिंग पाउडर दो छोटे चम्मच तिल आट से दस कड़ी पत्ता एड़ करेंगे तड़का रेड़ी है आप हम इसे उंद्यू पे एड़ करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे गुजराती उंद्यू रेड़ी है सव करने के लिए इसे गर्मागर पूरी के साथ सव करें हरे धनिये से गार्निश करेंगे अगर आपको मेरी ये ट्रेडिशनल गुजराती उंद्यू की रेसिपी अच्छी लगे तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्स फोर वाचिंग